गुजरात दंगे को लेकर गठित जस्टिस जीटी नानामती आयोग की रिपोर्ट को आज विधान सभा के सामने रखा गया ग्री मंत्री प्रदीप सिंग ने कहा कि आयोग ने ततकालीन मुख्य मंत्री नरेंद्र मोधी को क्लिम्चिट दे दिया है साथ ही आयोग ने अपने रपोर्ट में कहा कि ततकालीन मंत्री हरेंद पंड्या, भरत बारोट और अशोग भट की किसी भी तरह की कोई भूमिका साफ नहीं होती रपोर्ट में अरभी श्रीकुमार, राहुल शर्मा और संजीव भट की भूमिका पर सवाल खड़े किये गये है ग्री मंत्री प्रदीप सिंग ने कहा कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी पर आरोप लगा था कि किसी भी जानकारी के बिना वो गोधरा गय थे इस आरोप को आयोग ने खारच कर दिया है इसके बारे में सभी सरकारी एगेंसियों को जानकारी पहले से थी आरोप था कि गोधरा स्टेशन पर ही सभी 69 शवों का पोस्ट मौटम किया गया लेकिन इस आरोप को भी खारच कर दिया गया कि ये अधिकार्यों द्वारा लिया है decision था इसमें उस वक्त के मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस तरह का कोई भी आदेश जारी नहीं किया था तो यह जो आरूप लगा था उसे भी खारच कर दिया